जब भारत सिंगापुर में दुनिया के देशों को अपनी सरवादी कचूक मिसाईल ब्रहमोस बेचने के लिए घोशना कर रहा था ठीक कुशी वक्त पाकिस्तान में अमरीकी डोलर धड़ड़ विक्रे थे जिसका मतलब है पाकिस्तानी रुपे पर छपे जिनना जलवा फरोस की तस्वीर अपने पाजामे के नेफे में कोई नहीं रखना चाता है मतलब हम पाकिस्तान का ये जलवे फरोस जिनका रूप अक्तियार कर चुका है और लोग इसे बाई बाई करके टरंप बाबा के डोलर को अपना रहे हैं यानि गदो की पैदाबार बढ़ने वाला यह मुल्क अपना सफर मंदरसों से होता हुआ घासमंडी के उस सलाम खाने तक ले आया है जहां पाकिस्तानी मस्जीदों की अजान कभी सुनाई नहीं देती इस गेट पर केवल हाई अल्ला हाई अल्ला और नया पाकिस्तान की चीची पोपो गूंज रही है मतलब पाकिस्तान नाम का यह मुल्क अब फाकिस्तान बन चुका है यह उसी दिन टै हो गया था जिस दिन फाके खान आयमेप के साथ मेमोरेंडम तयार कर रहे थे यानि पाकिस्तान का जिनना वाला रुप्या अब गदो पर ही धोया जाएगा जिसके बारे में कयास लगा जा रहे हैं कि ईद के बाद जैसे ही बजट पास होगा और IMF के एग्रिमेंट पर साइन होगे इस मुल्क का मुँँ शाहिस से पुत जाएगा मतलब जिस जिराफी गर्दन उठा कर यह पाकिस्तान बकलोली करता है अब उस पर IMF की दुम लिपट चुकी है जो जितनी कसेगी यह फंटर मुल्क उतना ही गुंगा और बहरा बनता जाएगा यानि अब यह मुल्क दो पार्टों के बीच फस चुका है जिसमें एक IMF है और दूसरा चीन पर यह असली कहानी नहीं है पाकिस्तान में असली तमासतों ईद के बाद होने जा रहा है पाकिस्तान के 9,00,000,000 टेक्स पेर में से अधिकतर अब पाकिस्तान से भागने की योजना बनाने में जूट गए है बड़ी बात यह है कि पाकिस्तानी बैंकों में जमा इनका बेनामी पैसा भी अब विब्ड्रोल हो चुका है जिससे पाकिस्तान में नगदी की समयश्य भी मूँ उठाये आ रही है इन लोगों में अधिकतर बिजनेसमेन है जोनोंने उस पैसे को इंडिश्यले इस्टेट और गोल्ड में इन्वेस्ट करके उसे सफेद पाकिस्तानी पजामा पहना दिया है दरसल इन लोगों को आभास हो चुका है कि आयमेट की हांडी को जीब से चाटने वाले इमरान खान अब उसी जीब को उनकी तरफ लपलपा कर कुर्ता फाड़ो खेल खेलने जा रहे है पर मामला इन लोगों तक ही सीमित नहीं है अभी तो उन पाकिस्तानी दुकंदारों की लंबी दाड़ी पर भी निगा है जो मंदी की मार में फानूस बन चुकी है इमरान खान ने उन पर भी 10-15 फिजदी टेक्स का बोज डालने की तैयारी कर रखी है यानि जैसे ही बाठ तरह जो उठाएंगे इमरान खान चंपी करने के बहने इनके बचे खुचे बाल भी उतार ले जाएगा मतलब पूरा पाकिस्तान रोसंदान बड़ी बात यह है कि आयम अपने अपने बिना तेल लगे गांठ डार डंडे से पाकिस्तान को समझाया कि अमरीकी डोलर को ओपन मार्केट में खुला छोड़ना होगा जिसका मतलब है पाकिस्तानी सरकार का उस पर नियंतरन खतम हो जाएगा और डोलर बिना अच्छे के सारे पाकिस्तानियों के सामने नंगा ना चेगा जबकि जिन्ना का फोटो वाला नोट पाकिस्तानी बच्चों को मदरसे में भेजने के काम आएगा खास बत यह है कि पाकिस्तानी अवाम जो तर्बूज खाकर रोजा इफतार कर रहा है उससे उसकी गर्मी दब नहीं रही है वे 28 में के इंतजार में है मतरब यही पाकिस्तानी आएमेप खान की तस्रीप पर लात मार कर इस जनाब को सिक्सर वाली गेंद बनाने के लिए कदम उठा सकते हैं पर यह पाकिस्तान है मुगलो मदर्सो मजब और मजबूरियों वाला मुल्क इस मुल्क को आज तक इस बात की समझ नहीं आई है कि आएमेप और वर्ल्ड बैंक जैसी सस्थाए कैसे काम करती है यह मुल्क सिर्फ करज उठा कर और परमानुबं बना कर उसी में उलज गया है यह सस्थाए चाती भी यही है अब जरा World Bank और IMF जैसी सस्थाओं के कारिया करने के तरीकों को भी समझना जरूरी है यह सस्थाएं दुनिया के उन देशों को गुलाम बनाने वाले ने संगठन हैं जो पूरी दुनिया को खासकर इसलामी देशों को अपने कर्ज के जाल में उलजाए रखते हैं यह ठीक उसी तरह है जैसे कोई व्यक्ती बड़ा कर्ज लेता है फिर उसकी जिन्दगी उसी कर्ज को उतारने में खतम हो जाती है इसके लिए World Bank और IMF किसी देश के तीन मेहत्पूर्ण अंगों को अपने हिसाब से चलाते हैं इसमें एक है विदेश निती, दूसरा वित्मंतराल्य और तीसरा है उसकी घरेलू नीतिया यानि ये संगठन किसी भी देश को आसानी से गुलाम बना लेते हैं जैसे पाकिस्तान IMF का गुलाम बन रहा है अब पाकिस्तान के विदेश, घरेलू और वित्मंतराल्य गरेले ने IMF के अनुसार लागू किये जाने वाले हैं या ये कहे कि किरियानमी थोने सुरू हो चुके है IMF के बाने CPAC से जुड़े उन महतपूर दस्तावेजों को भी अपने अधिकार में ले लिया है जो अमरीका के दबाव के बावजूद भी पाकिस्तान नहीं दे रहा था मगर एक ही जटके में यही पाकिस्तान कुर्टा तैमंद उतारने के लिए तैयार हो गया पर यह तो सुरुवात मतर है असली चोट तो इस देश की राजनीती पर पढ़ने वाली है यानि पाकिस्तान का इस 6 अरब डोलर के बेल आउट पैकेज से पेड नहीं भरने वाला है उसके खजाने में मतर एक महीने के खर्च के लिए पैसा बचा है अब यह मुल्क उस विद्रों की तरफ बढ़ रहा है जहां कभी भी बड़ी राजनीती कुथल-कुथल मत सकती है आयवेक्स से इमरान खान ने जो डिल की है अब विपक्सी पार्टिया उसे मुद्द बना कर उगर होरे पाकिस्तानियों को लामबन कर रही है पाकिस्तान में हर किसी को आभास है कि 28 में इसको आने वाला बजट उनके माते पर काला चांद बनाने आ रहा है इसलिए उसके बाद ही यह पाकिस्तानी इम्रान की तसरीफ लाल करेंगे पतल भी ये जनाब को बताएंगे कि तुम नया पाकिस्तान बनाने आये थे या पाकिस्तानियों के लिए पाकिस्तान आसा है दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा आपसे सिगर बेट होगी तब तक के लिए अनुमती दीजिए जै जवान जै किसान जै हिंद वद्द मातरम